ऑडियो क्रमांक तेरह, पुस्तक का नाम महाशक्ति की लोक यात्रा महाशक्ति में समाने का शिव संकल्प। सूक्ष्मीकरण साधना के बाद से ही परम पूज्य गुरुदेव शांति कुंज सहित संपूर्ण युग निर्माण मिशन को सर्वथा नए आयाम में पहुँचाने में जुट रहे। इसके लिए उन्होंने अपने लेख, साधना आदि नियमित कार्यों के साथ कार्यकर्ताओं को तरह तरह से प्रशिक्षित करना शुरू कर दिया था। सारे दिन एक के बाद एक गोष्ठियाँ चलती रहती। इन गोष्ठियों में वह भविष्य में होने वाले कार्यों का खुलासा करते, नई योजनाएँ बनाते व समझाते। यह भी बताते कि उनके न रहने पर मिशन का किस तरह से विस्तार होगा, यह वह, यह कैसे व किस ढंग से चलेगा। सारे कामों को करते हुए वह इन दिनों नई नई पुस्तकों के रूप में क्रांतिधर्मी साहित्य का भी सृजन कर रहे थे। इस भावस्पर्शी साहित्य का सृजन उनके नियमित लेखन से अलग इन वर्षों में गुरुदेव की समस्त गतिविधियाँ तीव्र से तीव्रतर और तीव्रतम हो चली थीं। इस उत्तरोत्तर बढ़ती हुई तीव्रता को देखकर भक्ति संवेदना से स्पंदित हृदयों को सहज ही अनुमान लगने लगा था कि भगवान शिव अपनी लोक लीला का संवरण करते हुए महासमाधि में लीन होने की तैयारी कर रहे हैं। शक्ति स्वरूपा माता जी गुरुदेव के शिव संकल्प से अवगत थी। उन्हें भली प्रकार मालूम था कि सत्य के मूर्तिमान स्वरूप गुरुदेव के संकल्प व योजनाएँ कभी मिथ्या नहीं हो सकती। वह स्वयं भी उनकी योजनाओं के प्रति पूर्णतया समर्पित थी। फिर भी उन्हें इतना कठिन श्रम करते हुए देखकर उनका मातृ हृदय विकल हो उठता था। एक दिन इसी तरह गुरुदेव सुबह का लेखन एवं उसके बाद कार्यकर्ताओं की गोष्ठी लेने के बाद दोपहर में फिर से लिखने बैठ गए। लगातार विभिन्न कार्यों के साथ लेखन करते हुए उनकी आँखें लाल हो गई। शरीर के कष्ट तो सभी को होते हैं, फिर वह चाहे अवतारी सत्ता ही क्यों न हो। उस दिन अत्यधिक एवं लगातार लेखन करने के कारण गुरुदेव की आँखें एकदम लाल दिखने लगी थी। इसके बावजूद वे देह बोध से रहित परमहंस महायोगी की तरह शाम तक यथावत लेखन करते रहे। शाम को जब माताजी अपने दिन के सारे कामों को निपटाकर नीचे से ऊपर पहुँची तो उन्होंने गुरुदेव की इस दिशा को देखा तो वह विवल हो, हो गई। भाव बिंदुओं से भरी हुई आँखों के साथ उन्होंने गुरुदेव के सारे कागज समेटकर एक साथ एक जगह रखे। उन्हें अपने हाथों से एक गिलास पानी पिलाया और उनसे पूछने लगी, आप इतना ज्यादा श्रम क्यों करते हैं? इस प्रश्न के उत्तर में गुरुदेव कुछ देर तो चुप रहे, फिर थोड़ा मुस्कुराते हुए बोले, दरअसल हम अपने जाने से पहले मिशन की गाड़ी को खूब जोर का धक्का लगा देना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि यह धक्का इतना इतनी जोर से लगे कि मिशन सैकड़ों सालों तक आराम से चलता रहे, इसमें कोई भी बाधा व्यतिरेक न आए। अपने लड़के केवल इसमें बैठकर स्टीयरिंग संभाले रहें, उन्हें कुछ खास न करना पड़े, सब कुछ अपने ही आप इत्मीनान से होता चला जाए। उस दिन की इस बात से माताजी ने को नहीं, गुरुदेव के अन्य निकटस्थ जनों को यह स्पष्ट आभास हो गया कि उनके भावमय भगवान अपनी लोक लीला को पूरी तरह से समेट लेने के लिए संकल्पित हैं। इस सत्य से अवगत माताजी इन दिनों मिशन के सामान्य कामकाज के साथ अपने घर परिवार की भी जिम्मेदारियाँ निपटाने के लिए प्रयत्नशील थी। अपनी सुपौत्री गुड़िया मंदाकिनी बड़ी हो चुकी थी। उनके, उसके लिए वह सुयोग्य वर की तलाश कर रही थी। गुड़िया मंदाकिनी एवं चीनू चिन्मय ये दोनों बच्चे अपने छुटपन से माताजी के साथ रहे थे। उन्होंने प्रायः अपना सारा बचपन माताजी की गोद में और गुरुदेव के आसपास खेलकर बिताया था। गुड़िया उनके शांतिकुंज आगमन के कुछ ही दिन, कुछ ही समय बाद मथुरा से उनके पास आ गई थी और चीनू का आना शैल दीदी एवं डॉक्टर साहब के साथ ही हुआ था। उन्होंने स्वयं के साथ अपने शिशु को भी माताजी एवं गुरुदेव को सौंप दिया था। इन बच्चों की सारी परवरिश माताजी की वात्सल्य छाया में ही हुई। इन्हें पाल पोस कर बड़ा करने व संस्कारवान बनाने का दायित्व उन्होंने स्वयं निभाया। बड़े होने पर गुड़िया के लिए वर की तलाश भी उन्होंने की। डॉक्टर साहब ने स्नेहशील अभिभावक की भांति इस कार्य में माताजी का हाथ बटाया। अंततः वर्ष उन्नीस की माघ पूर्णिमा 20 फरवरी के दिन गुड़िया मंदाकिनी सादगीपूर्ण किंतु भाव प्रवण वातावरण में माताजी के गले लगकर अपनी ससुराल के लिए विदा हुई। इसके बाद वर्ष उन्नीस के शेष महीनों में गुरुदेव के कार्यों की तीव्रता यथावत बनी रही। इस वर्ष के अंत तक प्रायः संपूर्ण क्रांतिधर्मी साहित्य प्रकाश में आ गया। इन दिनों वह बातचीत के क्रम में यह जता दिया करते थे कि वह सूक्ष्म जगत के परिशोधन के लिए अब पूरी तरह से सूक्ष्म लोक में डेरा जमाएँगे। ऐसे ही वर्ष उन्नीस के अंतिम महीनों में एक दिन वह अपने बिस्तर पर लेटे हुए थे। लेटे हुए बातचीत के क्रम में उन्होंने कहा, जैसे लोग अपना कुर्ता उतारते हैं, वैसे ही मैं यह स्थूल शरीर उतार कर फेंक दूँगा। यह जिज्ञासा करने पर कि इसके बाद फिर वह कहाँ रहेंगे? उत्तर में उन्होंने कहा, और कहाँ? सारा काम करते हुए मैं एक अंश से माताजी के भीतर रहूँगा। उनकी इन रहस्यमयी बातों से मैं एक रहस्यपूर्ण सत्य। सन 1990 की वसंत पंचमी के अवसर पर परम पूज्य गुरुदेव ने एक पत्रक लिखा, वसंत पंचमी के अवसर पर महाकाल का संदेश। इस पत्रक में उन्होंने अपनी भावी क्रियाकलापों को स्पष्ट किया। अपनी इसी योजना के अनुरूप वह वसंत पंचमी के दिन ही प्रणाम के बाद से पुनः परिपूर्ण एकांत में चले गए। अब वह अधिक दिन स्थूल देह में नहीं रहेंगे। यह एहसास प्रायः सभी संवेदनशील हृदयों को हो चला। सभी विकल किंतु विवश थे। भावमयी माताजी का समर्पण अडिग गुरुदेव के भौतिक जीवन के प्रति भी अविरल एवं असीम अनुराग के होते हुए भी वह उनके संकल्प के प्रति समर्पित थी। अपने आराध्य की इच्छा ही उनकी अपनी इच्छा थी। अपनी असह्य आंतरिक विकलता को किसी तरह दबाए हुए वह दैनंदिन कार्य कामकाज में संलग्न रहती थी। अप्रैल महीने के अंतिम दिनों में उन्होंने शांतिकुंज की गोष्ठी में गुरुदेव द्वारा किए गए स्थूल देह त्याग के शिव संकल्पों को संकेतों में स्पष्ट रीति से समझाया। साथ ही उन्होंने यह भी बताया कि गुरुदेव ने उनसे यह भी कहा है, मेरे देह त्याग देने के बाद तुम सौभाग्य सिंदूर का त्याग न करना। माताजी ने यह बताते हुए स्पष्ट किया कि गुरुदेव ने मुझसे यह कहा है कि तुम ठीक उसी तरह से अपने सौभाग्य सिंदूर को धारण किए रहना, जैसा कि पिछली बार तुमने शारदा मणि के रूप में किया था। उसी तरह लड़कों की देखभाल करती रहना, कुछ ही सालों में ये लड़के सक्षम हो जाएँगे, तब तुम भी देह का झंझट उतार फेंकना। माता जी की इन बातों को सुनकर सुनने वालों के दिल बिलक उठे। बैठे हुए लोगों में से कोई कुछ बोला नहीं, बस एक गहरी चुप्पी छाई रही। बस मुश्किल से कोई कोई इतना सोच पाया कि लगता है गुरुदेव ने माता जी से सौभाग्य सिंदूर न त्यागने के लिए इस कारण कहा है कि कहीं महालक्ष्मी के सौभाग्य चिन्ह त्याग देने से समूचा विश्व सौभाग्यहीन न हो जाए। वह दिन बीता और उसके बाद कई दिन बीते। अपने द्वारा निश्चित की गई तिथि एवं निर्धारित किए गए समय के अनुसार गायत्री जयंती 2 जून 1990 को प्रातः आठ बजे के लगभग गुरुदेव ने शरीर छोड़ दिया। उनकी अंतरचेतना महाशक्ति में लीन हो गई। उनकी अंतरचेतना महाशक्ति में लीन हो गई। माता जी उस समय उन्हीं के द्वारा दिए गए आदेश के अनुसार प्रवचन मंच पर थी। संपूर्ण सत्य से अवगत होते हुए भी उन्होंने दिन के सभी कार्य पूर्णतः संतुलित रहकर निर्धारित क्रम के अनुसार पूरे किए। शाम को सूर्य अस्त होने से पहले महायोगी गुरुदेव की तपहपूत देह उनके जीवन यज्ञ की पूर्णाहुति के रूप में अग्नि को समर्पित हुई। देह के भस्म होने के साथ अग्नि का तेज और ताप पूज्य गुरुदेव के परम तेज के साथ माताजी, वंदनीय माताजी में समा गया। वह अविचल भाव से अपने प्रभु से हुए भौतिक वियोग को सहते हुए महातप के लिए प्रवृत्त हुई। भाव विवल वियोग का महातप करने वाली माँ। अब तक जो कुछ भी तपश्चर्या व योग साधना की गई थी, वह सब अपने प्रभु के आदेश व उन्हीं के सान्निध्य में हुई थी। बीच में जो वियोग के पल आए थे, वे सीमित थे। विश्वास था कि प्रभु गए हैं तो आएँगे भी। उनके आने की अवधि प्रायः निश्चित थी। अपने आराध्य के सानिध्य में अथवा उनके लौट आने की आशा में सहा गया महाकष्ट भी वंदनीय माता जी के लिए आनंददायी था। महाकंटकों को भी उन्होंने सुकोमल पुष्पों की भांति समझा था। असह्य वेदना की, असह्य वेदना भी परम पूज्य गुरुदेव के सानिध्य में घुलकर उनके लिए आह्लादकारी बनती गई थी।
पिछले जीवन की लंबी अवधि में उन्होंने बहुत कुछ सहा था। जीवन के, जीवन में कई तरह के संकटों को सहते हुए उन्होंने कठोर तप साधनाएँ की थी। उनकी सहन शक्ति इतनी अगाध और असीम थी कि गुरुदेव उन्हें सर्वसहा कहने लगे थे। वह कहा करते थे कि माताजी सर्वकष्ट सहिष्णु हैं। वे सब कष्ट संकटों को बड़ी आसानी से हँसते हँसते सह जाती हैं। उन सर्वसहा को भी भौतिक वियोग का यह महातप असह्य लग रहा था। इस असह्य को भी वह हंसकर सह रही थी। उन्हें स्वयं को संभालने के साथ अपनी अगणित शिष्य संतानों को संभालना था। प्रेम मूर्ति गुरुदेव के न रहने का दुख सभी को था। सबके मन भीगे हुए और भारी थे। इनमें से कई तो ऐसे थे जिनकी आँखों से महीनों आंसुओं की झड़ियाँ लगी रही। उनकी भावुकता इन्हें हर पल भिगोती थी। इन्हें समझ में नहीं आ रहा था कि अब अब कैसे जिए। आज इन बातों में हो सकता है किसी को विचित्रता या अतिशयोक्ति लगे, पर जिन्होंने गुरुदेव को देखा है, उन्हें छुआ है, उनके प्रेम को पिया है, उनके सानिध्य में दो चार घड़ी बिताई है, उन सभी को इन बातों में सच और केवल सच के अलावा अन्य किसी तत्व की प्रतीति नहीं, न होगी। जब सामान्य जनों की यह स्थिति स्थिति थी तो भावमयी माताजी की विफलता व विकलता की कल्पना करना सामान्य जनमन के लिए पूरी तरह से अकल्पनीय था अकल्पनीय है। अपनी इस असीम वेदना को सहती हुई वे उन दिनों भी नियमित प्रणाम में बैठ रही थी। उनके मिलने जुलने का क्रम भी पहले की ही तरह निश्चित व नियमित था। अपने बच्चों के लिए उनका प्यार दुलार व उन पर आशीषों की अजस्र वर्षा अब पहले से भी ज़्यादा बढ़ गई थी। लगातार विस्तार करते मिशन की अगणित जिम्मेदारियों को निभाते हुए विश्व जननी विश्व कल्याण के लिए अहर्निश तप रही, कर रही थी। बीच बीच में वह अपने भावुक और नादान बच्चों को भी धीरज देती थी, उन्हें दुलारती वो पुचकारती थी। पिता के न होने पर माँ का अपनी संतानों के प्रति प्रेम और भी ज़्यादा सघन और सजल हो गया था। इन्हें प्यार करते हुए वह जब तब अपना उदाहरण देते हुए यह समझाती थी कि देखो सहा कैसे जाता है, सहिष्णुता क्या होती है और यह जीवन के लिए कितनी आवश्यक है। वे बताती कि उच्च स्तरीय जीवन के उद्देश्यों के लिए कष्ट सहने का दूसरा नाम ही तपश्चर्या है। जो सहिष्णु है, वही तपस्वी हो सकता है। जो तप, सच्चा तपस्वी है, सहिष्णुता अपने आप ही उसका स्वभाव स्वभाव बन जाएगी। इन दिनों कभी कभी तो वह यह भी कहती थी, जिसने सहन करने की कला जान ली, समझो उसने जीवन जीना सीख लिया। उनकी इन बातों में उनके निजी जीवन की अनुभूति खुली थी।
अपनी अनुभूति का अमृत पिलाने के लिए माताजी कभी कभी उन कार्यकर्ताओं को अपने पास थोड़े समय के लिए बुला लेती थी, जो इन दिनों बड़े विकल और बेचैन थे। ऐसे ही एक कार्यकर्ता को उन्होंने गुरुदेव के न रहने के दो महीने के बाद अपने पास बुलाया। यह इन दो महीनों में ठीक से सो न पाया था। उसके जीवन के दैनिक कामकाज बिखर गए थे। गुरुदेव का अभाव उसके लिए असह्य था। अब क्या होगा? कौन करेगा उसकी ज़िंदगी की सारी की सार संभाल? जैसे प्रश्न कंटक उसे दूर कौन करेगा उसकी ज़िंदगी की सार संभाल? जैसे प्रश्न कंटक उसे बुरी तरह से चुभ रहे थे। विकल वेदना से भरे इन दिनों में उसने एक रात अर्धनिद्रा में स्वप्न देखा कि वह लेटा हुआ है और वंदनीय माताजी अपनी गोद में उसका सिर रखे हैं। वह अपने हाथों को बड़े ही प्रेमपूर्ण ढंग से उसके सिर पर सहलाते हुए कह रही हैं, परेशान न हो, मौका मिलने पर मैं तुझसे, तुझे अपने पास बुलाऊँगी। स्वप्न के ये पल इतने ही थे, परंतु ये न जाने कैसे जादू भरे थे कि स्वप्न देखने वाले को दो महीनों में शायद पहली बार ठीक से नींद आई। स्वप्न बीतने पर भी उसकी अनुभूति यथावत रही। एक दिन दोपहर को माता, वंदनीय माताजी ने सचमुच उसे अपने पास बुला लिया। इस बुलावे पर उसे तब अचरज हुआ जब उन्होंने स्वप्न की भाषा यथावत कह सुनाई। अपनी बातों के क्रम में वह कहने लगी, बेटा, अपने बच्चों को दिलासा देने के लिए माँ उनके पास नहीं जाएगी तो और भला कौन जाएगा? फिर बोली, प्रेम बहुत बड़ी चीज़ है, लेकिन उससे भी बड़ी एक और चीज़ है कर्तव्य, जिससे हम प्यार करते हैं, जिसके प्रति हमारी गहरी श्रद्धा है, उसके आदेश को मानकर उससे हुए वियोग की पीड़ा को सहते हुए यदि हम उसके द्वारा बताए गए कर्तव्य का सतत पालन करते हैं तो यह महातप है। ऐसा महातपस्वी किसी भी पीड़ा, कष्ट, परेशानी, दुनिया के लोगों की दुनियादारी भरी बातों से किसी भी तरह विचलित नहीं होता। क्षुद्र बुद्धि के उलाह ने उसे जरा भी डिगा नहीं पाते। माता जी की इन बातों से, बातों में उनके महातप की व्याख्या थी। इन बातों के क्रम में उन्होंने बताया, गुरुदेव सामान्य व्यक्ति की तरह मरे नहीं हैं। उन्हें अपने विशेष काम के लिए शरीर छोड़कर जाना पड़ा है। वह अभी भी परमवीर महानायक की भांति अपने मोर्चे पर कुशलता से डटे हैं। विनाशकारी असुरी शक्तियों को वह कड़ी टक्कर दे रहे हैं। हम सबको पवित्र जीवन जीते हुए, उनके प्रति परिपूर्ण श्रद्धा व समर्पण रखते हुए अपने कर्तव्य को निभाना है। यही हम लोगों की तपस्या है। उनकी इन बातों को सुनते हुए सुनने वालों की आँखों के सामने वह दृश्य प्रत्यक्ष हो गया, जब वंदनीय माता जी ने परम पूज्य गुरुदेव के इस पार्थिव शरीर को अंतिम प्रणाम करते हुए अपने महातप का संकल्प लिया था।
बड़े ही भावपूर्ण क्षण थे ये। माताजी के कमरे के बगल वाले हॉल में गुरुदेव के पार्थिव शरीर को उठाने की तैयारी हो रही थी। एक पल पहले बिलख रही माताजी के मुखमंडल पर यकायक दृढ़ता की अनोखी दीप्ति छा गई। वह धीमे कदमों से उठी। उन्होंने गुरुदेव के माथे पर तिलक लगाया और चरणों में प्रणाम करते हुए धीमे किंतु दृढ़ शब्दों में कहा, हे प्रभु, मैं अपनी अंतिम सांस तक सभी कुछ सहकर आपके काम को करती रहूँगी, आपके आदेश का पालन करूँगी। माता जी की इन बातों में आज भी वही दृढ़ता थी। उनकी वाणी ने सुनने वालों को सचेत किया। वह अपनी भावनाओं से उबरा। माताजी उसे समझा रही थी, भक्ति कोरी भावुकता नहीं है। यह रोते बिलखते रहकर अकर्मण्य बनकर पड़े रहने का नाम नहीं है। भक्ति अपने भगवान के आदेश पर तिल तिल गलते हुए, क्षण क्षण जलते हुए, सब कुछ सहते हुए मर मिटने का नाम है। ऐसी भक्ति सर्वसमर्थ भगवान को भी विवश और विकल बना देती है। इस भक्ति से बड़ा और कोई महातप नहीं। इससे अपरिमित एवं अपार शक्ति स्फुरित होती है। भक्तिमयी माँ अपनी संतान के समक्ष स्वयं के आदर्श को प्रस्तुत कर रही थी। सर्वेश्वरी का यह कथन उन्हीं के अनुरूप था। इससे महाशक्ति की महिमा प्रकट हो रही थी।